इस कार्यक्रम के पुण्यार्चक हैं श्री राजेंद्र प्रसाद जैन, श्रीमती ममता जैन, श्री प्रशांत जैन, श्रीमती दिव्या जैन, पारस जैन, श्री भरत जैन, श्रीमती सौम्या जैन एवं समस्त परिवार, मुंबई।
और इस बहाने साधु संत आते रहेंगे, सज्जन लोग आते रहेंगे। तो जिन स्कूलों के हवाले करके तुम अपने बच्चों को संस्कार की उम्मीद करते हो और वो काम नहीं आते, तो इन साधु संतों के पास यदि उनको ले जाओगे तो दो चार बार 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 जब वो सकोरे में भी पानी पड़ता है तो वो भी जब सीज जाता है तो तुम्हारे बच्चे इतने कठोर तो नहीं कि वो सीझें ना, सकोरे भले ही हैं। लेकिन एक अच्छी बात आपको बता दें, नया नया सकोरा, सकोरा समझते हो? मिट्टी का बर्तन, कुम्हार के आवाज से तप करके आया हुआ हो और किसी नमी वाले स्थान में रख दो, तो वो सकोरा ये नहीं देखता कि नाली के पानी की नमी हम ना लें, कि बारिश के पानी की नमी हम ना लें, वो तो जहाँ से नमी पाए वहाँ से एब्जॉर्ब कर लेता। ऐसे ही बच्चे नए सकोरे की भांति होते हैं, उनको तो नया जहाँ से भी मिलता उसको लेने का प्रयास करते हैं। बुरी संगति से नया मिल जाए तो वहाँ से ले लेते हैं, और अच्छी संगति से नया मिल जाए तो वहाँ से भी ले लेते हैं। और किस्मत यदि उनकी हो कि स्वाति नक्षत्र का पानी जो साधुओं के रूप में मिलता है वहाँ से नया मिलने की बात आए तो वो उनको मोती का रूप प्रदान कर देते हैं। ये कब होगा? ऐसे आयतनों का निर्माण होगा तभी तो उनके बहाने साधु आएंगे और तुम्हारी किस्मत को चमका पाएंगे। सस्ता सौदा है, जिन जिन ने दान कर दिया बहुत सस्ता सौदा कर लिया, बहुत बड़े व्यापार को रूप में प्राप्त होने वाला लाभ जो होता है उससे भी ज़्यादा लाभ आपके लिए अर्थ के रूप में तो है ही, परमार्थ के रूप में भी मिलने वाला है। कई बार सोचने में आता, थोड़ा बहुत जब दिन में शांति मिलती, वैसे तो शांति तो अंदर है ही, लेकिन बाहर के लोगों से शांति मिल जाती, तब लगता कितना सौभाग्य इन लोगों का है। तुमने इस जीवन में कोई पुण्य नहीं किया होगा जो आपके लिए तुम्हें तो मिल रहा है। कई भवों की तपस्या लगी होगी तब जाकर के तुम मुंगावली में पैदा हो पाए और यहाँ पर गुरुदेव आकर के तुम्हें इतने बड़े उपहार देकर चले गए। कई भवों की तपस्या लगी होगी। इस जीवन का तो पुरुषार्थ तुम्हारा ऐसा होगा ही नहीं, तुम छांट लेना, सोच लेना अपने तुमने कौन सा पुरुषार्थ किया ऐसा। महाराज रोज तुम धर्म ध्यान करते, रोज तो पूजन अभिषेक करते, हाँ इतने से करने से कुछ नहीं।
ये तो तुम्हारे लिए जो पुराना पुण्य उदय में आ रहा था उस पुण्य को बचाए रखने के लिए आवश्यक थी, नहीं तो वो भी चला जाता। ये जो कर रहे हो इसलिए कर रहे हो कि जो आए वो व्यर्थ ना चला जाए, हमारे काम आ जाए, नहीं तो वो भी व्यर्थ चला जाएगा जो पहले है। तो इस सबको बचा करके आपने, नहीं तो हमने सुने गुरु जी के संग में जब इस जून जुलाई का महीना होता था, उस समय कहाँ कहाँ से लोग निवेदन करने नहीं आते थे चातुर्मास के लिए, बसें की बसें भर के लाते, लेकिन पुण्य के मामले में बेबस हो जाते हैं। दस दस पंद्रह पंद्रह साल से आ रहे हैं निवेदन करने, लेकिन एक बार भी चातुर्मास नसीब नहीं हुआ। और दो चार स्थान तो ऐसे घड़ों घड़ों उनको पता नहीं कौन सा, दो चार स्थान हैं ऐसे, बंडा है, खुरई है, मुंगावली है, और दो चार स्थान और भी हैं, गुना, आरोन, अशोकनगर हैं। ये तो बिल्कुल भरमार यहाँ पैक रहता, साधु निकल नहीं पाते कि दूसरे के आने की संभावना बढ़ जाती है। लेकिन अब जो संभावनाएं बनी हैं वो आपके जीवन की भावनाओं को और उत्कृष्ट बनाने के लिए बनी हैं। अब तुम्हारे निवेदन से साधु जितने आए आए, तुम्हारे संवेदन से जितने साधु आए आए, अब तो वो ऐसे तीर्थों का संवेदन अपने हृदय में करने के लिए जब आएंगे तो तुम भले ही उनसे निवेदन करो या ना करो कि तुम वाचना कर लो कि चातुर्मास कर लो, यदि ऐसा अद्भुत तीर्थ बन जाएगा तो किसका मन नहीं करता है ऐसे स्थानों पर साधना करने का। जगदलपुर जब हम लोग जा रहे थे तो जगदलपुर जाते समय पूरा नक्सलाइट बेल्ट से हम लोग गए। दो बार गए जगदलपुर, एक बार पूज्य गुरुदेव के साथ, पूज्य दूसरी बार पूज्य योग सागर जी के साथ। तो पहली बार तो गए थे हाईवे से, लेकिन दूसरी बार हम लोग रिस्क लेके गए थे नक्सलाइट बेल्ट से, वो चूँकि रास्ता पास पड़ता। लोगों ने कहा महाराज प्लीज़ उसी रास्ते से चलिए जहाँ से आचार्य श्री गए थे, यहाँ पर रिस्क बहुत है। हमने कहा अपने को काई की रिस्क, कोई छुड़ाएगा तो क्या छुड़ाएगा, अच्छा है पिच्छी छुड़ाएगा अभी तो साथ में हो जाएगा, बाकी छुड़ाने लायक तो कुछ नहीं है। नहीं महाराज आप अकेले थोड़े ही ना हैं, बाकी सब जनता है, जनता क्यों हमारे पीछे आना चाहती है, जनता ना आए, चलो ठीक कोई बात नहीं। बीच और चूंकि हर दो दो किलोमीटर के बीच में मिलिट्री कैंप, हर दो किलोमीटर के बाद जिस रोड से हम लोग गए, मिलिट्री कैंप लगे, वो मिलिट्री के जो भी जवान हैं वो जो गश्त लगाते, पेट्रोलिंग करते, तो दो दो मीटर दूर से अचानक कोई मान लो किसी ने कुछ अपराधी तत्व ने विस्फोट कर दिया तो सारे मिलिट्री की जो बटालियन है वो समाप्त ना हो, दो चार दस ही, ऐसे दूर दूर करके करते। ऐसा घोर नक्सलाइट बेल्ट, घनघोर जंगल। तब लगा साधुओं के योग स्थान तो यही है जहाँ पर कुछ नहीं, सिर्फ बात वीराना। फिर जगदलपुर तो पहुंच गए, उसके बाद उसके आगे और जाना था। गीदम स्थान है एक, नाम सुना होगा आपने, जगदलपुर से लगभग सत्तर पचहत्तर किलोमीटर दूर है, और उस तरफ ही छत्तीसगढ़ के बिल्कुल एकदम बस्तर का एंड है वो। वो उसके, चूंकि इसलिए जाना था वहाँ पर, पूज्य गुरुदेव ने भी कहा था कि पिछले बार गीदम छूट गया था, उन लोग की बहुत मांग थी। मुश्किल से सत्रह घर की समाज, कितने, पंद्रह सत्रह घर की समाज है, और अलग से जाना है। गुरुदेव ने भी कहा था देख लेना यदि हो सके तो, ऐसा कोई नहीं कहा था कि जाना ही है, लेकिन देख लेना, और इतना ही कहना पर्याप्त था कि ठीक है सत्रह किलोमीटर जाना। अब दो रास्ते थे, एक तो हाईवे वाला है और दूसरा रास्ता था जहाँ पर कुछ ऐसे मनोरम स्थान, मनोरम का मतलब आप लोगों के लिए मनोरम नहीं, नहीं, जहाँ पर वाटरफॉल, तीरथगढ़ नाम का एक स्थान, और वाटरफॉल ऐसा कि सात स्टेप में, आपके जो ये भदभदा और ये भेड़ाघाट तो एक स्टेप में गिरता है, वहाँ पर सात स्टेप में गिरता है, काफ़ी ऊंची पहाड़ी से वाटरफॉल। तीन स्टेप तक तो आप जा सकते हैं, बाकी चार स्टेप तो इतनी खाई में है कि वहाँ जाना ही मुश्किल है। ऐसा था स्थान, नाम तीरथगढ़ है, कोई आसपास कोई बस्ती नहीं, कोई रेस्टोरेंट नहीं, कुछ नहीं, सिर्फ शांति। तो लोगों ने कहा, बोले महाराज एक रास्ता वो है, तीरथगढ़ होके चलें तो ठीक है। तो योग सागर महाराज जी ने कह दिया समझ लो तुम लोग क्या है, तो ठीक है, हमने कहा देखते हैं क्या है। तो ये लोग कहने लगे महाराज जी हाईवे से चलते हैं और फिर हाईवे से 18 किलोमीटर अंदर जा कर के तीरथगढ़ करके वापस लौट के वहाँ से आ जाएंगे। हमने कहा इसलिए नहीं जाएंगे, कोई तीर्थ होता तो बात अलग थी, वाटरफॉल देखने क्यों जाएं, रास्ते में पड़ता है दिख जाए तो अलग बात है, लेकिन उसके अलग से जाएं। नहीं महाराज आप चलो तो सही, हो सकता है कुछ अच्छा हो जाए वहाँ पर, ऐसा नहीं। तो महाराज फिर यहाँ से तो जाना संभव नहीं है। क्यों संभव नहीं है? अब ये तो आप जिस रास्ते से आए थे जगदलपुर तक, वो तो फिर भी थोड़ा सा रहम वाला था, ये तो और ख़तरनाक है। ने क्या खतरा है? एक व्यक्ति बोला, बोले हमारी चालीस साल से ज़मीन है उस रास्ते में, एकड़ों ज़मीन है, हम देखने तक नहीं गए। हमने कहा हम दिखा देंगे चलो।
नहीं महाराज, बहुत मुश्किल है। और दूसरी बात, जगदलपुर के panchkalyanak में भगवान प्रतिष्ठित होकर के जाने थे, रथ में सवार होकर के बड़े भगवान। महाराज ने भगवान को कैसे लेके जाएं, कुछ ऊंच नीच हो जाए तो। हमने कहा भगवान को आप लोग सीधे हाईवे से ले जाओ, हम लोग वहाँ से अगवानी कर लेंगे। नहीं महाराज, भगवान तो आप लोग के साथ ही चलेंगे, पैदल विहार करेंगे। तो हमने क्या करना चाहते, हमने कहा ऐसा करो तीरथगढ़ छोड़ो, अपन सीधे सीधे चलते। नहीं महाराज, वहाँ तो चलना ही है। तो दोनों बातें ऐसे कैसे हो सकती हैं, रास्ते में पड़ेगा तो जाना ठीक है, बाकी अलग से तो उसके लिए क्यों जाएं। उन्होंने फिर साम दाम दंड भेद सारी नीतियां अपना ली। और सारी नीतियां अपनाने के बाद फिर जब ये तय हुआ कि नहीं महाराज चलो ठीक है, तुमने कहा सुनो, जहाँ तक महिलाओं की बात है, बच्चों की बात है, उन लोगों को नहीं लाना, हम लोग के साथ ब्रह्मचारी थे उस समय, उन्होंने कहा ये सब संभाल लेंगे, एक दिन की तो बात है, बीच में नहीं भी हुआ तो उपवास कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। नहीं नहीं महाराज ऐसा नहीं। अब देखो <laughs> शाम को बीच में कहीं हॉल्ट हुआ, फिर तीरथगढ़ सुबह पहुंचना था, तो जिस स्थान पर रुके वहाँ कुछ रात भर हमने कहा तुम लोग सुनो, तुम लोग आराम से सोना, भगवान की सुरक्षा करने की जिम्मेवारी हम लोगों की है, भगवान प्रतिष्ठित हम लोगों ने की है, तो हम जिम्मेवारी हम रखेंगे, तुम तो सिर्फ धर्म ध्यान करना गीदम पहुंचने के बाद। नहीं नहीं महाराज, अब <laughs> रात को आवाज़, अब बीहड़ जंगल है, अपन लोग बड़े आनंद में थे, ठीक है कुछ नहीं हुआ, सुबह सुबह तीरथगढ़ पहुंच गए। तीरथगढ़ बिल्कुल बीहड़ है बिल्कुल, और मनोरम स्थान, कभी आपने देखे होंगे, चित्र देखे होंगे तो वो जलप्रपात है, चट्टाने हैं, यहाँ भी लगे थे चित्र वो जो पांच महाराज गए थे ना वहाँ पर, तो पांच महाराजों के यहाँ लगा हुआ संत निवास में वो चित्र आपने देखा, और झरने लगे हैं पूरे, वो तीरथगढ़ का जल जलप्रपात है। तो क्या हुआ, <clears throat> हो गया, और वहाँ पर आहार होना था, आहार हुआ दोपहर में, वहीं जहाँ जलप्रपात चट्टानें थीं, सब कुछ सामायिक वगैरह हुई, फिर बिहार करके आगे बढ़ गए। अब जैसे गीदम पहुँच गए, हमने सोचा इन लोग के मन में ये होगा कि महाराजों को तीरथगढ़ जाने की क्या आवश्यकता थी। हालांकि महाराज अलग से तो गए नहीं थे, रास्ते में था स्थान। जैसे रास्ते में कहीं नदी के पास से निकलो तो नदी दिख जाती है, जलप्रपात दिख गया। तो हमने कहा फिर भी किसी के मन में कीड़ा काट सकता है, हाँ बरसात में कीड़े जल्दी हो जाते हैं। तो फिर हमने जब हम इसे हमारे को बोलना था, हमने कहा लोग सोच रहे होंगे कि पांचों महाराज तीरथगढ़ क्यों गए, सोचना तो ये चाहिए कि पांचों महाराज गीदम क्यों आए। क्यों? क्योंकि साधुओं का तो साधना का स्थान वहीं होता है जहां पर बैठने के लिए पाटा नहीं चट्टान मिले। साधुओं का साधना स्थान तो वही होता है जहां पर बात करने के लिए श्रावक नहीं, नदी नाले और झरनों की कलकल ध्वनि हो। और साधुओं को साधना करने के स्थान तो वही होता है जहां पर ध्यान लगाने के लिए कसरत करनी ना पड़े, बैठते ही ध्यान लग जाए, जिसका नाम तीरथगढ़ है। साधुओं का सही स्थान तो तीरथगढ़ था, अब उस स्थान को छोड़कर के गीदम क्यों आ गए? ये यदि बात पूछो तो हम आपको बता सकते हैं। जब ये लोगों को बात समझ में आई कि नहीं, ये ही स्थान साधुओं के वाकई में स्थान होते हैं। आज पंचम काल की और हीन शनन का प्रभाव है कि साधु शहर में आकर के रुकने लग गए, लेकिन शहर में भी वो वन जैसा, वन जैसा माहौल बना रहे, वो वीतरागता, वो उदासीनता बनी रहे। ऐसे ही तो वीतरागी भगवानों के जब आयतनों के निर्माण होते हैं तो शहर में रह कर के साधु जिन भवन में रह कर के भी वन जैसा अनुकूल माहौल स्वीकार कर लिया करते, इसलिए बनाए जाते हैं ये सब कुछ चीज़ें। उनको तो बात समझ में आ गई। तो हम बात कर रहे थे रिश्तों की, धीरे धीरे कर रहे हैं क्योंकि रिश्ते तार तार होते हैं। अब वो कंपनी का यदि पैकेज बढ़ गया है जहाँ पर अर्थी भी मिलती, लकड़ी भी मिलती, माचिस भी मिलती, लाइटर भी मिलता, डीजल की भट्टी भी होती और पेट्रोल की भट्टी। हाँ, अमेरिका में अब वो इलेक्ट्रिक नहीं, डीजल भट्टियाँ होने लग गई। इलेक्ट्रिक भट्टी से क्या नुकसान था? बोले महाराज उसमें राख अलग टाइप की मिलती थी, डीजल भट्टी में अलग टाइप की मिलती है। वाह वाह, मतलब राख की क्वा-, राख की क्वालिटी को अलग टाइप से बांधने के लिए डीजल की भट्टियां हो गई। काय की? जो संसार की भट्टी में जो लसते रहे तो अंत में जाकर जब कुछ नहीं मिला तो फिर संस्कार के रूप में भी उनको डीजल की भट्टी नसीब हुई। ये तो रह गया है। अब ये रिश्ते बनेंगे कैसे? इतने सस्ते भाव से रिश्ते बनने वाले नहीं, तो कैसे बनाएं? हम तो खूब चाहते हैं उनका भला करना, लेकिन जब वो ही नहीं चाहें तो बहुत अच्छी बात है। आप उनका भला करना चाहते हो ना? बिल्कुल चाहते हैं महाराज। अपना चाहते कि नहीं चाहते भला? हाँ, हमारा हो चाहे ना हो, उनका तो हो जाए। गलत तो यही हो गए। अपने भले होने का तुम्हें यदि सरोकार नहीं और दूसरे का भला यदि करने गए हो तो तुम सिर्फ मात्र नौटंकी कर रहे हो, कुछ नहीं कर रहे हो। खुद का भला पहले, आद हिदम का दब्बम जब सकई पर हिदम चका दब्बम, आद हिद पर हिदादो आद हिदम सुट्टू का दब्बम। स्वामी कुंद कुंद कह गए इस बात को कि अपना हित कर लेना चाहिए, संभव हो तो सामने वाले का हित भी कर लेना चाहिए, लेकिन जब अपने हित और सामने वाले के हित में से दोनों में से एक के हित की करने की बात हो तो अपना हित अच्छे से कर लेना चाहिए। महाराज ये तो स्वार्थ की बात हो गई, अभी तो आप परमार्थ का उपदेश देते थे, अब स्वार्थ की। परमार्थ का उपदेश देते भक्त भी स्वार्थ पहले लक्ष्य में रहता है। क्यों? तुम यदि सही रास्ते लग जाओगे, ये सही रास्ते लगाने का भला तुम्हारा जो होगा, ये भला लगाने का जो कर्तव्य है, ये कर्तव्य मेरे लिए उन्हीं परमात्मा की एजेंसी से एजेंट के रूप में मिला हुआ है, जो परमात्मा बनने का लक्ष्य मैं लेके आगे चला हूं। यदि परमात्मा बनने का लक्ष्य नहीं होता तो परमात्मा की एजेंसी को लेते क्या आचार्य भगवान? और जब वो एजेंसी नहीं लेते तो अपने इतने एजेंट तैयार करते क्या जो आज आपके यहाँ तीन महाराजों के रूप में आए? नहीं। तो लक्ष्य तो परमात्मा बनने का है। उस परमात्मा बनने के मार्ग में जो जो भी कर्तव्य होते हैं वो कर्तव्य निभाते वक्त भी उसी रास्ते पर हम बढ़ रहे हैं, ये विश्वास होने लग जाता। और जब ये होने लग जाता है तब जाकर के धीरे धीरे दूसरों के हित की बात करते वक्त भी अपना ही हित हो रहा है, ये समझ में आने लग जाता है। और जो सोचे हमें अपना कुछ नहीं चाहिए, सामने वाले का अच्छा हो जाए, तो मैं जब खुद का ही भले की चिंता नहीं है तो दूसरों का भला तुम कैसे कर लोगे? खुद का भला लक्ष्य में हो, लेकिन इसलिए तो महाराज हम खुद का भला लक्ष्य में रखते हैं तो कह देते हैं अभी हम दान नहीं कर सकते, पहले हमारा मकान बन जाए, पहले हमारी दुकान बन जाए। ये खुद का भला कर रहा, खुद जाना कहाँ तूने? मकान दुकान को खुद मानने वाला ना खुद को समझ पाया ना खुदा को समझ पाया। खुद को डंडा लगाए तब जाके खुदा बनता। कब बनता? खुद में एक डंडा लगा दो, वो डंडे की बात कर रहे। हाँ, खुद में एक डंडा लगाने से खुदा बनता और खुद में अच्छे डंडा लगाने से ही खुदा बनता। दूसरों को डंडे दिखाने वालों, खुद को डंडे तो दिखाओ। खुद को कैसे दिखाएं महाराज? हा दुट्ठ कयम हा दुट्ठ चिंतियम भासियम च आदुट्ठम अंतो अंतो डज्जम्मी पच्छत्ता मेण वे अंतो। साधु उठते ही साथ भगवान का नाम बाद में, पहले खुद का नाम लेता, मैं पापी हूँ, दुरात्मा हूँ, मायावी हूँ, लोभी हूँ, निष्ठुर हूँ, मेरे द्वारा जो किया दुष्कृत, ये सारे सारे शुरुआत में ही आप लोग कहोगे सुबह सुबह ले प्रभु का नाम ये गाते हो, और जिनका नाम हम ले रहे हैं वो क्या गाते? पापिष्ठेन दुरात्मना जड़ दिया माया बिना लोभिना।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे श्री राजेंद्र प्रसाद जैन, श्रीमती ममता जैन, श्री प्रशांत जैन, श्रीमती दिव्या जैन, पारस जैन, श्री भरत जैन, श्रीमती सौम्या जैन एवं समस्त परिवार, मुंबई।